अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों APSAC's ऑनलाइन सपोर्ट प्रोग्राम में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। प्यारे बच्चों, आज हमारी उर्दू की क्लास है। आज की क्लास में हमने सफ़ा नंबर तिहत्तर, चौहत्तर में सबक Jab Bhi Khana Khao का ज़ुबानी तबादला ख्याल करना है। नज़म का नाम है Jab Bhi Khana Khao। नज़म पढ़ने से पहले हम सबक के मकासद देखते हैं। इस सबक, इस नज़म को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल होंगे कि इनफरादी बुलंद ख्वानी से बेहतर तलफ़्फ़ुज़ सीखें, सबक के मतन को अच्छी तरह समझकर मश्क़ी सवालात पर तबादला ख्याल करें, इनफरादी तौर पर मश्क़ी सवालात कर सकें। साबका वाकफ़ियत। प्यारे बच्चों, खाना खाने से पहले क्या करना चाहिए? जी हाँ, खाना खाने से पहले हाथ धोने चाहिए। बताइए, खाना किस हाथ से खाना चाहिए? जी हाँ, खाना हमेशा दाएं हाथ से खाना चाहिए। तो प्यारे बच्चों बताइए, क्या खाना खाते वक्त खेलना भी ज़रूरी है? जी नहीं, खाना खाते वक्त खेलना बिल्कुल नहीं चाहिए। बताइए, खाना खाने से पहले क्या पढ़ना चाहिए? जी हाँ, खाना खाने से पहले, खाना खाने के पहले की दुआ या फिर बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए। बताइए, खाना खाने के बाद क्या पढ़ना चाहिए? जी हाँ, खाना खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। सबक का तारुफ। प्यारे बच्चों, खाने से पहले दोनों हाथों को धोना चाहिए ताकि दोनों हाथ खाने के दौरान साफ़ सुथरे हों। कहीं पहले से मौजूद हाथों पर मैल कुचैल की वजह से नुकसान ना हो। खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना वाजिब है और बिस्मिल्लाह से मुराद खाने की इब्तिदा में सिर्फ बिस्मिल्लाह ही है। तो प्यारे बच्चों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुमसे कोई खाना खाए तो अल्लाह का नाम ले और अगर अल्लाह ताला का नाम लेना इब्तिदा में भूल जाए तो कहे बिस्मिल्लाही अव्वलहु आखिरा। मुसलमान पर दाएं हाथ से खाना वाजिब है, बाएं हाथ से खाना मना है। चनाचे इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई भी बाएं हाथ से ना खाए पिए, इसलिए कि शैतान बाएं हाथ से खाता और पीता है। जी तो प्यारे बच्चों, अब हम नज़म Jab Bhi Khana Khao की बुलंद ख्वानी करेंगे।
धो लो हाथ और कुल्ली कर लो, दस्तरख्वां बिछाओ। पहले तुम बिस्मिल्लाह पढ़ लो, दाएँ हाथ से खाओ। पानी पियो तो ठहर ठहर कर खाना खूब चबाओ। भूख रहे थोड़ी सी बाकी, पेट न भर कर खाओ। चपड़ चपड़ आवाज़ न निकले, इस पर काबू पाओ। सेहत का बस राज यही है, सादा खाना खाओ, Jab Bhi Khana Khao। तो प्यारे बच्चों, आपने देखा नज़म की बुलंद ख्वानी करते वक्त बहुत सारी बातें सामने आईं। सबसे पहले हमें खाना खाने से पहले हाथ धोने चाहिए, कुल्ली करनी चाहिए और दस्तरखान बिछाकर फिर खाना खाना चाहिए। खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें, दाएँ हाथ से खाएं, पानी पिएं तो आहिस्ता आहिस्ता ठहर ठहर कर और ज़्यादा बिल्कुल पेट भर के खाना ना खाएं और मुंह से खाना खाते वक्त आवाज़ बिल्कुल ना निकालें।
नहीं करनी मुझे, मैंने तो नहीं उठानी मुझे ना। मैंने पहले
प्यारे बच्चों, मश्क की तरफ आते हैं।
कहा हुआ है ना कि शाम
इस नज़म में खाना खाने के कौन-कौन से आदाब बयान किए गए हैं? तो प्यारे बच्चों, खाना खाने के आदाब में सबसे पहले खाना खाने से पहले हाथ धोना, कुल्ली करना, दस्तरखान बिछाना, दाएं हाथ से खाना, आहिस्ता आहिस्ता चबा चबा कर खाना, मुंह से आवाज़ ना निकालना शामिल हैं।
करूँगी, मैं नहीं चुकूंगी।
अगला सवाल है, खाना खाते वक्त आप इस नज़म की किन बातों पर अमल करते हैं? जी हाँ, ये आपने बताना है कि जब आप खाना खाते हैं तो आप कौन-कौन सी बातों को सामने रखते हैं, कौन-कौन सी बातों पर अमल करते हैं। सवाल नंबर तीन है, नज़म में सेहत का क्या राज़ बताया गया है? जी हाँ, नज़म में सेहत का राज़ बताया गया है कि तमाम बातों पर अमल करें, मतलब खाना खाने के वक्त बोलना नहीं है, आहिस्ता आहिस्ता खाना है, चबा चबा कर खाना है, आवाज़ नहीं निकालनी और खाने से पहले की दुआ पढ़नी है, खाना खाने से पहले हाथ धोने हैं और खाना पेट भर के नहीं खाना। तो प्यारे बच्चों, अगला सवाल है, खुश खत लिखें। ठहर, सेहत, खाओ, भूख, इनको आपने खुशखत लिखना है। प्यारे बच्चों, खाना खाने के आदाब देखते हैं कि खाना खाने के आदाब में क्या-क्या बातें शामिल हैं। जी, पहले खाने से पहले हाथ धोएं और बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना शुरू करें। शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल जाएं तो दरमियान में बिस्मिल्लाह ही अव्वलहु आखिरा पढ़ें। खाना सीधे हाथ से खाएं और अपने सामने से खाएं।
होने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है, मैं नहीं करूँगी आपको।
खाना दस्तरखान बिछाकर ज़मीन पर बैठकर खाएं और एक लगाकर और टेक लगाकर खाएं।
देख।
खाने में ऐब ना निकालें। बर्तन में इतना ही खाना डालें जितनी ज़रूरत हो। खाने के बाद बर्तन को अच्छी तरह साफ़ करें। खाने के बाद पहले उंगलियों को चाट लें और फिर हाथ भी धो लें। रोटियों से उंगलियां हरगिज़ साफ़ ना करें। बहुत गर्म खाना खाने से परहेज़ करें। जब तक खाना ठंडा हो तब तक इंतज़ार करें और फूंक मारकर ना खाएं। जला हुआ या कच्चा खाना नहीं खाना चाहिए। निवाला गिर जाए तो उठाकर साफ़ करके खा लें। खाना खा लेने के खा लेने के बाद दुआ पढ़नी चाहिए। प्यारे बच्चों, खाना खाने से पहले की दुआ क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और खाना खाने के दरमियान की दुआ है बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरा। और खाना खाने के बाद की दुआ है अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतआमना व सकाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जिसने हमें खिलाया पिलाया और मुसलमान बनाया। तो प्यारे बच्चों, आज हमने सबक नज़म खाना खा Jab Bhi Khana Khao की बुलंद ख्वानी की और हमने बहुत सी अच्छी अच्छी बातें सीखी, जैसा कि खाना खाने के आदाब, कि हमें खाना किस तरह खाना चाहिए, खाना खाने से पहले हाथ धोने चाहिए, कुल्ली करनी चाहिए और खाना दाएं हाथ से खाना चाहिए, बाएं हाथ से शैतान खाना खाता है। पानी पिएं तो आहिस्ता आहिस्ता और ठहर ठहर कर पिएं, पानी बैठ कर पिएं और दस्तरख्वान पर खाना खाएं। खाना खाते वक्त नाक मुंह ना चढ़ाएं, मुंह से आवाज़ें ना निकालें। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आपको आज का सबक समझ आ गया होगा और आप इस पर अमल भी करेंगे। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें। फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफिज़।